अध्याय छः, विद्युत धारा एवं परिपथ, ELECTRIC CURRENT AND CIRCUIT। पिछली कक्षाओं में आपने कुछ आसान विद्युत परिपथ बनाने सीखे हैं। क्या आप एक तार, एक बल्ब व एक बैटरी द्वारा पूर्ण परिपथ बना सकते हैं? आप इन सभी को कितने प्रकार से जोड़कर दिखा सकते हैं? ध्यान रहे कि आपको तार का केवल एक ही संयुक्त टुकड़ा उपयोग में लेना है। इस अध्याय में हम विद्युत की कई अवधारणाओं के बारे में जानेंगे। आप जानते हैं कि विद्युत दो स्वरूपों में पाई जाती है, स्थिर विद्युत और धारा विद्युत। स्थिर विद्युत विद्युत का वह स्वरूप है जिसमें विद्युत आवेश अपने स्थान पर स्थिर रहते हैं, परंतु धारा विद्युत में विद्युत आवेश गतिशील होते हैं, जिसके कारण विद्युत धारा उत्पन्न होती है। स्थिर विद्युत के बारे में हम पूर्व कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। इस पाठ में हम धारा विद्युत के बारे में ही पढ़ेंगे। 6.1 विद्युत धारा, ELECTRIC CURRENT। आइए हम एक क्रियाकलाप की सहायता से विद्युत धारा की अवधारणा को समझने का प्रयास करें। क्रियाकलाप एक, आवश्यक सामग्री, संयोजी तारें, लोहे की कील, लकड़ी की छड़ या पेंसिल, एक विद्युत बल्ब और एक सेल। स्थिति एक, चित्र एक अ के अनुसार एक विद्युत परिपथ बनाएँ। इसमें संयोजी तारों की मदद से एक सेल को एक कील व एक बल्ब के साथ जोड़कर परिपथ पूर्ण करें। परिपथ पूरा होने पर बल्ब का अवलोकन करें। क्या बल्ब जल उठता है? स्थिति दो, अब कील के स्थान पर परिपथ में एक पेंसिल जोड़ें, जैसा कि चित्र एक ब में दिखाया गया है। क्या परिपथ पूर्ण होने पर बल्ब जल उठता है? यदि नहीं तो क्यों? स्थिति तीन, परिपथ में दो संयोजी तारों के बीच चित्र एक स में दिखाए अनुसार जगह छोड़ दें, अर्थात परिपथ टूटा हुआ छोड़ दें। क्या ऐसी स्थिति में भी बल्ब जलेगा? इसी प्रकार आप सिक्का, कांच की छड़, कागज, रबर आदि का उपयोग कर यह प्रयोग दोहरा सकते हैं।
तो चलिए आज मैं आपके सामने एक विद्युत परिपथ बनाती हूँ। इस विद्युत परिपथ को बनाने के लिए मैंने लिया है तीन एलईडी लाइट्स। बच्चों, आप इस प्रयोग को बल्ब की सहायता से भी कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर लिया है तीन एलईडी लाइट और तीनों एलईडी लाइट्स को मैंने एक दूसरे के साथ जोड़ दिया है और यहाँ पर मैंने इनके दोनों सिरों को दो तार से भी जोड़ दिया है। आप देख सकते हैं बच्चों, मैंने यहाँ पर लिया है एक ट्रांसफार्मर जिसको मैंने जोड़ा है मेन स्विच से। ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है जो कि 220 से 240 वोल्ट तक की धारा को 12 वोल्ट में परिवर्तित करता है। अब जैसे मैं इस ट्रांसफार्मर को इस एलईडी के तार से जोड़ूंगी, ये एलईडी बल्ब जलने लगेगी।
चलो इसे जोड़कर देखते हैं। मैंने ट्रांसफार्मर के तार को इस एलईडी के तार के साथ जोड़ दिया। अब मैं स्विच को ऑन करती हूँ। देखेंगे बच्चे, ये बल्ब जलने लगेगा। अरे ये क्या, स्विच ऑन करते हुए भी ये बल्ब नहीं जला? क्यों? अरे मैं तो इस तार को जोड़ना ही भूल गई थी, इसलिए बल्ब नहीं जला। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि परिपथ यहाँ पर अपूर्ण हो गया, जिसके कारण विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकी और ये विद्युत बल्ब नहीं जल पाया। अब इस परिपथ को हमको पूर्ण करना है। इसको पूर्ण करने के लिए हमारे पास यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक पेंसिल और एक तांबे का टुकड़ा। तो हम लोग दोनों का इस्तेमाल करते हैं, जोड़ के देखते हैं ये विद्युत बल्ब जलेगा या नहीं। सबसे पहले मैंने इस पेंसिल के टुकड़े को इस तार में जोड़ा। जोड़ने पर भी ये विद्युत बल्ब नहीं जल रहा है। परिपथ तो पूर्ण नजर आ रहा है बच्चों, लेकिन ये विद्युत बल्ब क्यों नहीं जल रहा? क्योंकि ये जो पेंसिल है इसका बाहरी हिस्सा लकड़ी का बना होता है और हम जानते हैं बच्चों कि लकड़ी विद्युत धारा की कुचालक होती है, जिसके कारण विद्युत परिपथ पूर्ण नहीं हो पा रहा और ये बल्ब नहीं जल पा रहा। चलिए अब हम इस तांबे के टुकड़े को इस तार में जोड़कर देखते हैं, क्या ये विद्युत परिपथ पूर्ण होगा? क्या ये बल्ब जलेगा? मैंने इसके एक हिस्से को, एक सिरे को ट्रांसफार्मर के तार के साथ जोड़ा और दूसरे हिस्से को मैं इस एलईडी से आने वाली तार के साथ जोड़कर देखती हूँ। अरे वाह बच्चों, देखो ये बल्ब बिल्कुल जलने लगा है। इसका मतलब इस तांबे के टुकड़े को लगाते ही ये परिपथ पूर्ण हो गया और इस परिपथ में धारा प्रवाहित होने लगी और ये बल्ब जलने लगा। तो हम कह सकते हैं कि विद्युत परिपथ को पूर्ण होने से ही धारा प्रवाहित होती है और विद्युत बल्ब जलता है। बच्चों, इस प्रयोग को करके आपको कैसा लगा? उम्मीद है मज़ा आया होगा। आप भी इस प्रयोग को ज़रूर करें, पर एक बात का ध्यान रखें, इस प्रयोग को कभी भी आप डायरेक्ट स्विच बोर्ड पे लगाकर ना करें, क्योंकि आपके घरों में और विद्यालयों में जो सप्लाई आती है वो 220 वोल्ट से 240 वोल्ट की होती है। हमने यहाँ पर एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल किया है और हमने धारा को 12 वोल्ट में परिवर्तित किया है। आप यदि इस प्रयोग को करेंगे तो आप 9 या 12 वोल्ट की बैटरी का इस्तेमाल करें, पर इस प्रयोग को करें ज़रूर, आपको ज़रूर मज़ा आएगा।